बेहद स्वागत है जी सभी स्टूडेंट्स का, एक बार फिर हाजिर हैं। बेहद ख़ास प्रोग्राम हमारे साथ हैं Navigators Overseas Solutions Private Limited से मैडम वीना गोयल जी। 26 साल का एक्सपीरियंस मैडम वीना गोयल जी को australia के लिए बड़ी संख्या में स्टूडेंट्स को इन्होंने गाइड किया है और बहुत बड़ी संख्या में स्टूडेंट्स को बाहर भेजा है उनको visa ग्रांट करवा के। आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। असल में पंजाब और हरियाणा के स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा डिले करते हैं अपनी एप्लीकेशन लॉन्च करने में। अगर हम जनवरी और फरवरी इनटेक की भी बात करें तो गुजरात, केरल या हम बात करें हिमाचल, जम्मू कश्मीर, उस तरफ से जो स्टूडेंट्स हैं अभी फाइल्स लॉन्च कर रहे हैं जनवरी और फरवरी इनटेक की, जबकि पंजाब के स्टूडेंट्स आमतौर पे जो फाइल लॉन्च करते हैं वो फिफ्टींथ of नवंबर के बाद वो ज़्यादा जोर पकड़ता है फाइल लॉन्च का जो पैटर्न है। लेकिन ऐसा क्यों है? और आज के टाइम में जिस तरह के ट्रेंड आ रहे हैं, अगर आप australia में जल्दी फाइल नहीं लगाएंगे तो आपको क्यों कम चांसेस रहेंगे visa मिलने के, जीटी ग्रांट होने के? इसका टेक्निकल रीज़न आज जानने की कोशिश करेंगे मैम वीना जी से। वीना जी, आपका स्वागत है जी।
नमस्कार।
मैम, क्या फ़र्क पड़ता है australia में आज के टाइम में rest of the Punjab, Punjab और हरियाणा के अलावा दूसरी स्टेट्स के स्टूडेंट्स तो अप्लाई कर रहे हैं, पंजाब के अभी सोच रहे हैं कि हम अप्लाई करें या हम बाद में अप्लाई करें, इससे क्या फ़र्क पड़ता है आज के टाइम में australia में जल्दी फाइल लगाने से?
देखो, फर्स्ट तो मैं ये कहना चाहूँगी, ये वीडियो हिंदी में बनाने का पर्पज़ यही है कि पंजाब के अलावा भी हमें बहुत सारे स्टेट से कॉल आ रहा है और उनको शायद पंजाबी समझने में थोड़ी सी मुश्किल आ रही है, तो मैं चाहती हूँ कि हिंदी के माध्यम से हम सबके आ, साथ हम उनको अपनी बात समझा सकते हैं। अब एक स्टूडेंट जो अवेयर स्टूडेंट है, जो कि बिल्कुल फोकस्ड है, अपनी पढ़ाई पे फोकस करना चाह रहा है, तो बहुत पहले अपनी यूनिवर्सिटियाँ देखना शुरू कर देता है जब वो पढ़ाई कर रहा होता है, ट्वेल्थ में है या ग्रेजुएशन फाइनल ईयर में है, तो उसकी क्या क्या रिक्वायरमेंट है, उसने आइल्स करनी है, पीटीई करनी है, फाइनेंशियल documents क्या चाहिए। और universities के आलमोस्ट अच्छी universities की डेडलाइन australia में भी जो है थ्री मंथ्स पहले सीओई की कंप्लीट हो जाती है, मीन्स उसके बाद वो सीओई नहीं देते। That means कि इतना टाइम high commission को भी चाहिए फाइल प्रोसेस करने के लिए। तो आपको अगर तीन महीने पहले सीओई अच्छी universities की बंद हो रही है तो उससे दो महीने पहले एटलीस्ट आप हमारे पास आएंगे तो offer Letter और GTE सारा जो है टाइम के साथ प्रोसेस होएगा। और जो बच्चे 23 पास आउट हैं, मैं बार बार उनको कहती हूँ कि बिल्कुल राइट टाइम है, अक्टूबर स्टार्ट हो गया एंड अक्टूबर का भी काफ़ी टाइम अब निकल गया है, तो बहुत कम टाइम हमारे पास जैन फेब के लिए बचा है, तो आप इमीडिएट अभी इसमें कर लीजिए, इसके बाद आपके पास जून जुलाई वाला टाइम होगा। अब मेरा जो अपना एक्सपीरियंस है, जब ये बहुत सारा जो नए साल का कोटा हर एम्बेसी को अलॉट होता है, तो नए साल में जो है काफ़ी सारा visa निकल जाता। कहते हैं ना कि मेरे उस फ्रेंड का visa लग गया, मेरा क्यों नहीं लगा। इसमें कभी वो हर visa ऑफिसर अलग है, लेकिन कई बार जो प्रोफाइल बहुत अच्छा नहीं है, जब कोटा तो उसका भी visa निकल जाता है और प्रोफाइल बहुत अच्छा है तो उसका तो निकलता ही है। तो कोशिश करें कि जब आपके पास टाइम है, आप इमीडिएट उसके डिसीज़न लेना है, आप जल्दी डिसीज़न लेके उस चीज़ को क्लोज़ करिए। अब जितना ज़्यादा वो आप मीन्स ये सोचते रहेंगे कि अभी टाइम है, तो उतनी देर में तो आपका visa के साथ बहुत बड़ा खिलवाड़ हो जाता है, आपका visa आपके फेवर में नहीं आता। अच्छा प्रोफाइल होते हुए भी हमने देखा आठ आठ बैंड वालों के वीज़े रिफ्यूज़ होते हैं जब
australia में तो आमतौर पे मैं देखता हूँ सेवन बैंड, एट बैंड, फिर भी visa रिफ्यूज़ हो जाता है।
बिल्कुल जी, क्योंकि ये हर एम्बेसी का एक एक पर्टिकुलर तादाद में ही उन्होंने visa देना, उसके बाद उनका जो है बहुत कम आ, उनके हाथ में होता है। तो मान लीजिए दस में से दो visa आ गए, तीन visa आ गए, तो rejection रेट ज़्यादा बढ़ जाता है। लेकिन अगर जिन्होंने फाइलें शुरू में लगाई हैं तो ten out means eight out of ten आपका visa सक्सेस रेट मीन्स एक अच्छा visa सक्सेस रेट रहता है।
अच्छा, जैसे आपने कहा कि जो सीओई है वो तीन महीने जो है बंद कर देती है university सीओ के लिए,
नहीं, ऐसा ज़रूरी नहीं है, हर university का टाइम अलग रहता है, कोई दो महीने पहले भी बंद करती है, लेकिन एक कैलकुलेशन होती है कि थ्री मंथ्स पहले जो है बच्चे की सीओई बंद, काफ़ी सारी अच्छी universities की डेडलाइन आ जाती हैं और उसके बाद visa ऑफिसर के लिए
उसका रीज़न क्या है सीओई इतना?
डेढ़ से दो महीने तो मिनिमम माना जाता है। high commission ऑटो ग्रांट आता तो एक दिन में भी आता है और पाँच दिन में भी आता है, लेकिन फाइल अगर visa ऑफिसर के बाद पास गई है, मान लीजिए उन्होंने कोई क्वालिफिकेशन वेरीफाई करने हैं, फाइनेंशियल documents वेरीफाई करने हैं, इनकम टैक्स रिटर्न्स वेरीफाई करनी है, कोई एक्सपीरियंस वेरीफाई करना है, तो इनकी फ़ाइल क्यों में गई है, तो वो सारा वेरीफाई होते होते कई बारी जब गवर्नमेंट एजेंसीज अब बहुत टाइम लगाती है वेरी, एक मेल गया उन्होंने रिप्लाई नहीं दिया दिया फिर रिमाइंडर मेल गया, तो इस चीज़ के लिए high commission को पूरा टाइम देना होता है। वो खाली इसी फाइल के लिए फ्री नहीं बैठे, उनके पास बहुत सारी लाखों में फाइलें आ रही हैं और हर visa ऑफिसर को एक अमाउंट मतलब एक तादाद में फ़ाइल जो है वो दी जाती है और उसके बाद उनकी वेरिफिकेशंस अगर किसी फ़ाइल को ज़्यादा चाहिए तो उसमें भी टाइम लगता है, तो दो महीने तो एटलीस्ट हमें high commission को देने पड़ते हैं।
बिल्कुल ठीक है। और अगर हम पंजाब हरियाणा की भी बात करें या रेस्ट ऑफ इंडिया भी बात करें तो कितनी universities हैं ओपन हो गई हैं जनवरी और फरवरी इनटेक के लिए? क्या अभी भी कुछ universities हैं जिन्होंने अपने कोर्सेज ओपन करने हैं?
देखो, खाली एक australia ही नहीं, इवन यूके में भी ये प्रॉब्लम है कि पंजाब बोर्ड के बच्चे नहीं एक्सेप्ट कर रहे काफ़ी सारी यूनिवर्सिटियाँ, लेकिन वहीं पे वो हिमाचल, जे एंड के और बाकी जो और स्टेट्स हैं हमारी, उनका एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो ऐसे ही पंजाब का आपने जो पूछा कि पंजाब और हरियाणा का, नो डाउट काफ़ी सारी वेस्टर्न australia की universities काफ़ी एक्सेप्ट कर रही हैं। मेलबर्न में एक दो universities एक्सेप्ट कर रही हैं, ज़्यादा नहीं कर रही। हमें बहुत स्ट्रगल करना पड़ रहा है australia में। अगर बच्चा कहता मैंने मेलबर्न ही जाना है, तो हम कहते हैं थोड़ा सा आप ओपन रहो, क्योंकि आपका मकसद है पढ़ने का, आपका मकसद है वहाँ जाके पढ़ने का। तो आप जो है थोड़ा सा अगर मान लीजिए तीन universities में हम अप्लाई करते हैं, तो अगर दो मेलबर्न की की है तो एक ब्रिस्बेन, सिडनी या एडिलेड, कोई भी एक जगह आप और अप्लाई कर लीजिए, जिससे कि एटलीस्ट हमें ये ना हो कि लास्ट में जीटी में कोई rejection हो गई या offer Letter नहीं आया, तो फिर आप डिसअपॉइंट होते हैं, आपका टाइम ख़राब होता है। We don't want कि you should waste your time. Time is the value and time is the money nowadays. तो टाइम की ही जो एक जिसका कहते हैं कि वैल्यू है, और टाइम से ही पैसा बनना है, तो आप टाइम मत बर्बाद कीजिए। आपको जो मिल रहा है वो university इससे भी बेटर हो सकती है, लेकिन बाई चांस जो है वो आपको offer Letter दे रहे हैं, यही आप अपने आप को लकी समझिए।
अच्छा, अभी जो फ्रेश स्टूडेंट्स हैं हमारे 23 पास आउट इंडिया के, तो कितना मिनिमम स्कोर बैंड है जिससे आपको लगता है कि उनको अच्छा कोर्स मिलेगा अंडर ग्रेजुएट में और पोस्ट ग्रेजुएशन में?
देखो, 70 टू 80% वाले प्रोफाइल को हम अच्छा समझते हैं। जैसे मान लीजिए कुछ universities हैं, जी एट universities, वो 68 में भी मना कर देते हैं colleges के थ्रू, उनके अपने colleges होते हैं जिसके थ्रू बच्चा वन ईयर वहाँ करके फिर वो university में जा सकता है। तो 70 टू 80% वाला प्रोफाइल हो, 6.5 बैंड हो, जो बहुत अच्छे प्रोफाइल की हम बात कर रहे हैं, हम यहाँ एलिजिबिलिटी की बात नहीं कर रहे। एलिजिबिलिटी जो है 60% and above, six band each plus two वालों के लिए, और पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए six point five not less than six band, और 60% हम पोस्ट ग्रेजुएशन वालों का भी मांगते हैं। जबकि अगर वो level 1 university में, सेक्शन 1 university में पढ़े हुए हैं तो कई बार हम 55% भी ले लेते हैं। तो eligibility is something different. When we are talking, when we are talking about the you know very good profiles की बहुत अच्छे प्रोफाइल्स हैं, उनकी अगर हम बात करते हैं तो वो जो होते हैं 70, 80, 90%, इवन आप ही के इस माध्यम से हमने देखा 94, 95% के बच्चे, 98% के बच्चे भी हमारे पास आए हैं। लेकिन अगर सी बी एस ई है और आपका परसेंटेज अच्छी है, आपका आइल्ट्स स्कोर अच्छा है, आपके पेरेंट्स की I T R अच्छी है और आपका मीन्स के फाइनेंशियल documents अच्छे हैं, तो फिर कोई संभावना नहीं है कि केस ख़राब हो। मान लीजिए 22 पास आउट है, बहुत सारी इंक्वायरी आ रही हैं, मैं उन सबको जो है गाइड करूँगी, आप प्लीज़ न्यूजीलैंड के लिए सोचिए, it's a very good country. और आपको हम सारा फाइनेंशियल कैसे करना है, क्योंकि बैंक्स बहुत लीनियंट हैं और नेविगेटर आपकी पूरी हेल्प कर रहा है। 22 पास आउट वाले बच्चों के लिए मैं न्यूजीलैंड का गाइड करूंगी या कनाडा के लिए गाइड करूंगी। australia उनको थोड़ा सा परेशानी हो रही है, तो डोंट वेस्ट योर टाइम खाली आप उसके पीछे पड़ के एक चीज़ के कि जो चीज़ आपको नहीं मिल रही है। तो आप अगर आप न्यूजीलैंड की बात करें, एक या दो साल का आप जस्टिफाई अगर करते हैं एसओपी में तो उनको कोई दिक्कत नहीं है।
जी चलिए, thank you so much. So बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इस शो में भी मैम वीना गोयल ने हमारे साथ शेयर की है। स्टूडेंट्स, स्क्रीन पे नंबर है, इस नंबर पे आप बात कर सकते हैं, अपना प्रोफाइल व्हाट्सअप कर सकते हैं और ज़्यादा जानकारी के लिए आप अपॉइंटमेंट बना सकते हैं। आप ऑनलाइन भी इंडिया के किसी भी हिस्से से ऑनलाइन भी अपनी फाइल मूव कर सकते हैं। Thank you so much.
Thank you.